नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल चुनाव की चर्चा में एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। उत्तर प्रदेश की आजमगढ़ सीट एक महत्वपूर्ण सीट के तौर पर जानी जाती है और यह सीट हॉट सीट के तौर पर कहा जाता है। आजमगढ़ सीट से भाजपा के प्रत्याशी दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ का यह बयान काफ़ी सुर्खियों में बना हुआ है। उत्तर प्रदेश की आजमगढ़ सीट से समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव चुनाव मैदान में हैं। निरहुआ और अखिलेश यादव के चुनाव मैदान में होने से आजमगढ़ सीट पूरे देश में सुर्खियों में बना हुआ है। निरहुआ अपने बयान के कारण इस समय सुर्खियों में बने हुए हैं। निरहुआ ने कहा कि उन्हें कोई हराने वाला पैदा नहीं हुआ है, वह भगवान का लिखा हुआ मिटा सकते हैं। इस बयान से निरहुआ पूरे देश में सुर्खियों में बने हुए हैं और वे दिखाता है कि भाजपा के ये प्रत्याशी कितने घमंड तौर पर कहते हैं कि उन्हें हराने वाला कोई पैदा ही नहीं हुआ है। आजमगढ़ से भाजपा के प्रत्याशी निरहुआ चुनाव मैदान में हैं। आपको बता दें, दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ भोजपुरी के सुपरस्टार हैं और वे पहली बार चुनाव मैदान में उतरे हैं और उनके सामने हिंदुस्तान का बड़ा नेता अखिलेश यादव चुनाव मैदान में हैं। अखिलेश यादव के चुनाव मैदान में आने से ही दिनेश लाल निरहुआ काफ़ी घबराए हुए हैं और वे ऐसी बेतुकी बातें कर रहे हैं। निरहुआ कह रहे हैं कि उन्हें हराने वाला कोई पैदा ही नहीं हुआ है, वह भगवान का लिखा हुआ मिटा सकते हैं। वहीं निरहुआ ने सपा बसपा पर भी हमला बोलते हुए कहा कि सपा बसपा को मानवता का दुश्मन है। आजमगढ़ से भाजपा के प्रत्याशी के तौर पर लड़ रहे निरहुआ का यह विवादित बयान काफ़ी सुर्खियों में है और लोग इनकी कड़ी निंदा भी कर रहे हैं। वे सपा बसपा को मानवता का दुश्मन कह चुके हैं। आजमगढ़ से लड़ रहे दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ का यह बयान काफ़ी शर्मनाक है और वे आजमगढ़ से चुनाव मैदान में अखिलेश यादव के खिलाफ चुनाव लड़ रहे हैं। इससे प्रतीत होता है कि भाजपा के प्रत्याशी दिनेश लाल यादव कितने घबराए हुए हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।